नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Daily News Analysis में। This video series is presented to you by ETHIC IAS. इस वीडियो सीरीज में हम आपके लिए लेकर आए हैं करंट अफेयर्स जो आपके UPSC और स्टेट एग्जामिनेशंस के लिए बेनिफिशियल रहेंगे। आज है 4 नवंबर 2022 और आज हम करने वाले हैं दो न्यूज़ का एनालिसिस। सबसे पहले हम पढ़ेंगे यूएस की नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रेटेजी के बारे में, ये आपके जीएस के सेकंड पेपर से संबंधित है, इंटरनेशनल अफेयर का टॉपिक है। और दूसरा हम पढ़ेंगे मधुमलाई टाइगर रिजर्व के बारे में, ये आपके जीएस के थर्ड पेपर से संबंधित है, इन्वायरमेंटल इशू है, प्रीलिम्स एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन जरूर दबाइए ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल सके और समय रहते आप अपने करंट अफेयर का सेक्शन कंप्लीट कर सकें। अब बात करते हैं अपनी पहली न्यूज़ के बारे में। देखिए, यूनाइटेड स्टेट्स ने अपनी नेशनल सिक्योरिटी एजेंसी, अ, स्ट्रेटजी के को लॉन्च कर दिया है। यहाँ पर हर प्रेसिडेंट अपना एक मैंडेट जारी करता है जिसके अंदर वो ये बताता है कि वो अपनी जो सिक्योरिटी स्ट्रेटजी है उसके अंदर किन चीज़ों पर ज़्यादा ध्यान देगा और उस स्ट्रेटजी को अपने एग्जीक्यूटिव्स के साथ एज अ विजन शेयर करता है एक नेशनल सिक्योरिटी के लिए। और ये किया जाता है Goldwater Nichols Department of Defence Recognition Act जो 1986 में आया था अमेरिका में। इस बार जो नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रेटजी है इसके अंदर क्या दर्शाया गया है, इसके अंदर क्या रिफ्लेक्शन हुआ है। इस बार गवर्नमेंट, देखिए जो नेशनल सिक्योरिटी का एजेंडा होता है वो बेसिकली ये होता है कि जो करंट गवर्नमेंट फ़िलहाल हमारे देश में काम कर रही है, या हम जब हम अमेरिका की बात कर रहे हैं कि जो नई गवर्नमेंट यहाँ पर आई है वो आज के समय में नेशनल सिक्योरिटी को किस तरीके से देखती है, उनके क्या व्यूज़ हैं और वो किन चीज़ों पर ज़्यादा ध्यान देना चाहती है। जब हम नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रेटेजी की बात करते हैं, ये कांग्रेस को एक ऐसी अपॉर्चुनिटी देती है जिसके अंदर वो उस कॉस्ट को एक्सेस कर सकते हैं, एग्जामिन कर सकते हैं, ये देख सकते हैं कि उनका देश कितनी कॉस्ट को बेयर कर सकता है, उस जिससे उन्हें ये पता चलता है कि किन चीज़ों पर उन्हें सबसे ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है उस पर्टिकुलर कॉस्ट के अंदर। अब इसके अंदर ये सब चीज़ों पर ध्यान दिया जाता है कि जो इन्वेस्टमेंट है वो किन एरियाज़ में करनी है ताकि नेशन की जो सिक्योरिटी गोल है उसको अचीव किया जा सके, ताकि जो यूनाइटेड स्टेट्स के डिफेंस स्ट्रेटजी का, यूनाइटेड स्टेट्स का जो डिपार्टमेंट है जो डिफेंस स्ट्रेटजी को देखता है उनको इन्फॉर्म किया जा सके कि अब हम आने वाले समय में किस तरीके के जो न्यूक्लियर पोस्चर्स हैं और मिस-, आ, मिसाइल्स का डिफेंस है उसको किस दिशा में ले जाना चाहते हैं। अब देखिए जो बिडेन एडमिनिस्ट्रेशन की नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रेटजी है उसके अंदर क्या-क्या मुख्य चीज़ें हैं। सबसे पहले जो जैसे अगर हम बात करते हैं लीडरशिप की, तो इनका कहना यह है कि यूएस जो है वो अपनी ग्लोबल लीडरशिप को सस्टेन करेगा। आप भी जानते हैं कि अमेरिका जो है वो ग्लोबली एज अ लीडर काम करता है, सभी देशों के लिए मध्यस्थता का काम करता है, जहाँ पर भी किसी को कोई देश मध्यस्थता का नहीं मिलता है, या एक तरीके से आप मान सकते हैं क्योंकि डॉलर की एक, अ, डॉलर अपने आप में ही एक इकोनॉमी है। डॉलर की वजह से कई देश चलते हैं, सारा ट्रेड डॉलर में होता है, जिसकी वजह से अमेरिका अपने आप एक लीडरशिप कंट्री बन चुका है। इकोनॉमी के मामले में ये चाहते हैं अपनी स्ट्रेटजी के थ्रू यूएस की इकोनॉमी को मजबूत करना। अलायंस ये चाहते हैं कि एक बहुत बड़ा नेटवर्क बनाया जाए जिसके अंदर अलायंस किया जा सके और अलग-अलग कंट्रीज़ के साथ पार्टनरशिप्स की जा सके। और ये चाइना को काउंटर करना चाहते हैं एज अ स्ट्रेटेजिक कॉम्पिटिटर, क्योंकि चाइना इन्हें इकोनॉमिक लेवल पर कम्पीट कर रहा है और ये रशिया को भी काउंटर करना चाहते हैं क्योंकि रशिया एक डिस्टर्बर है, डिसरप्टर है और समय-समय पर समस्याएं पैदा करता रहता है। ये कॉम्पिटिटिवनेस को बूस्ट करना चाहते हैं और जो डेमोक्रेसीज हैं दुनिया के अंदर, अपनी कंट्री के अंदर, उसको डिफेंड करना चाहते हैं। फिलहाल ये कोशिश ये करना चाहते हैं कि जो इनकी डोमेस्टिक मार्केट है उसे इंटरनेशनल मार्केट के साथ मिलाया जा सके, ताकि एक कॉम्प्रिहेंसिव सेट बनाया जा सके और एक जो ट्रांजेक्शनल चैलेंजेस चल रहे हैं उनकी इकोनॉमी के अंदर फिलहाल उसको कवर किया जा सके। अब इसके अंदर क्या-क्या चीज़ें इंक्लूडेड हैं, देखिए। सबसे पहला है क्लाइमेट चेंज, दूसरा है फ्यूड इनसिक्योरिटी, फिर है जो पेंडेमिक अभी चल रहा था इसकी वजह से जो समस्याएं आई हैं, टेररिज्म, एनर्जी शॉर्टेजेस और इन्फ्लेशन। जब एक ये एक कंसिडरेबल फोकस करना चाहते हैं आउटर स्पेस की सिक्योरिटी में भी और उसके गवर्नेंस में भी। फिलहाल जो तीन मेन फेलक्रम्स हैं यूएस स्ट्रेटजी के अंदर जिनके आधार पर ये स्ट्रेटजी बनाई गई है, वो है इन्वेस्ट, की जो अच्छी चीज़ें हैं या फिर जिन चीज़ों से ज़्यादा प्रॉफिट हो सकता है उनके अंदर इन्वेस्ट कीजिए, इंफ्रास्ट्रक्चर को बिल्ड कीजिए और जो हमारे पास टेक्नोलॉजीज़ हैं उनको और भी ज़्यादा मॉडर्नाइज कीजिए। ये लोग चाहते हैं इन्वेस्ट करना ताकि अमेरिकन पावर ऐसे टूल्स में इन्वेस्ट करना चाहते हैं जिससे कि अमेरिकन पावर बढ़ सके और अमेरिकन इन्फ्लुएंस जो है वो और भी ज़्यादा बढ़ सके। ये चाहते हैं कि अपने खुद की इकोनॉमी जो इनकी डोमेस्टिक लेवल पर इकोनॉमी है उसको मजबूत किया जाए, जो यूएस की इकोनॉमी है और इनका जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर, उसको इम्प्रूव किया जा सके। ये चाहते हैं कि ऐसी टेक्नोलॉजीज़ के अंदर इन्वेस्ट किया जाए जैसे कि माइक्रोचिप्स और सेमीकंडक्टर्स, जिनसे ज़्यादा से ज़्यादा मुनाफा पाया जा सके। ये लोग सबसे ज़्यादा मजबूत कोएलिशन बनाना चाहते हैं नेशंस के साथ, ताकि यूनाइटेड स्टेट्स का जो एम्बिशन है और जितने भी लिमिटेड ड्राइविंग जो भी जियोपॉलिटिकल्स हैं, जो भी यूनिलेटरली हम एक डिसीज़न ले सके, क्योंकि देखिए इतने सारे देश हैं, यूनिलेटरली डिसीज़न लेना अपने आप में एक बहुत बड़ी चैलेंज है, क्योंकि हर कंट्री के अपने खुद के ऐसे चैलेंजेस हैं जो सिर्फ वो ही फेस करते हैं, जिनके बेसिस पर वो डिसीजंस लेते हैं। तो ऐसे में कोई एक ऐसा डिसीजन जो सभी कंट्री के लिए इकट्ठा हो, वो अपने आप में ही एक बहुत बड़ा चैलेंज हमारे पूरी दुनिया के सामने है। और ये चाहते हैं कि हम एक इतना स्ट्रोंग कोalition बनाएं, एक इतना मजबूत सहयोग बनाएं नेशंस का, कि जिससे हम ऐसे यूनिलेटरल डिसीजन ले, ले सकें जब बात आती है ग्लोबल जियोपॉलिटिक्स की। ये चाहते हैं कुछ बहुत बड़ी डिमांडों को कैटर करना जिससे इनकी इंटरनल और एक्सटर्नल सिक्योरिटी को दोनों को कवर किया जा सके। जब हम बात करते हैं रशिया और चाइना के एस्पेक्ट में कि इनकी जो नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रेटजी है वो रशिया और चाइना को किस निगाह से देखती है, तो देखिए ये एक जॉइंट स्ट्रेटजी बनाना चाहते हैं जिसके थ्रू ये जो एक्सटर्नल चैलेंजेस हैं उन्हें टैकल करना चाहते हैं, जिसके अंदर ये चाइना को कम्पीट करना चाहते हैं। आउट कंपीटिंग का मामला मतलब ये है कि ये चाहते हैं कि चाइना को जो इकोनॉमी के मामले में चाइना यूएस के बहुत नज़दीक आता जा रहा है, ये उसको कवर कर सके और चाइना को आउट कम्पीट कर सके, चाइना से बहुत ज़्यादा तेज़ी से आगे बढ़ सके। दूसरा, ये रशिया को कंस्ट्रेन करना चाहते हैं, जिसनी जिस तरीके से रशिया ने फ़िलहाल यूक्रेन पर युद्ध किया हुआ है, तो कहीं ना कहीं ये ग्लोबली रशिया को भी एक साइड करना चाहते हैं ताकि उसकी जो इकोनॉमी है वो कंस्ट्रेन हो सके, बहुत कम फैल सके और आने वाले समय में बिल्कुल ख़त्म होने की कगार पर या फिर क्राइसिस की कगार पर पहुंच जाए। ये लोग चाहते हैं कि एक अलग ऐसा फोकस बनाया जाए जिससे कि जो थ्रेट्स हैं जो चाइना से आ रही है उसको एक एक्टिव वार के अंदर इंक्लूड ना किया जाए। देखिए जैसे अभी रशिया इन्वॉल्व है फ़िलहाल एक्टिव वार के अंदर, लेकिन ये लोग ऐसे में रशिया पर ज़्यादा ध्यान नहीं दे रहे हैं, ये ध्यान दे रहे हैं चाइना के ऊपर, क्योंकि आने वाले समय में चाइना एक थ्रेट बन सकता है अमेरिका के लिए। ताइवान के ऊपर इनकी पोजीशन ये है, अमेरिका का कहना है कि ये एक ताइवान अपने आप में एक देश है और चाइना का जो स्टेटस है जिसके अंदर चाइना ये कहता है कि वो ताइवान चाइना का ही पार्ट है, तो ऐसा नहीं है। ये ताइवान के अपने खुद के वजूद को सपोर्ट करते हैं। जब हम बात करते हैं इंडो पैसिफिक रीजन की, तो देखिए एक तरफ चाइना है और एक तरफ है host of democratic partners on the other hand, जिसके अंदर अमेरिका भी इंडो पैसिफिक रीजन का एक पार्ट है। तो इस इंडो पैसिफिक रीजन के थ्रू ये चाइना को काउंटर कर रहे हैं। दूसरा, ये चाहते हैं रशिया की इकोनॉमी को डाउनग्रेड करना, रशिया की मिलिट्री, उसकी सॉफ्ट पावर, रशिया का जो ग्लोबल इन्फ्लुएंस है उसको ये कम करना चाहते हैं। और ऐसे में जो भी इमर्जिंग गैप बढ़ते हैं, ये चाहते हैं, इन्होंने दो कंट्रीज़ को आइडेंटिफाई किया है जो है जापान और इंडिया, कि ये दो कंट्रीज़ उस इमर्जिंग गैप को फिल कर सकती हैं। जब हम बात करते हैं इनकी स्ट्रेटजी के अंदर भारत के लिए इनके क्या विचार हैं या किस तरीके से ये भारत को देखते हैं, तो देखिए ये चाहते हैं कि बायलेटरल और मल्टीलेटरल पार्टनर बनाया जा सके भारत को, जो कि अभी हम इंडो पैसिफिक रीजन के अंदर ये पार्टनरशिप शेयर कर रहे हैं। जब हम बात करते हैं डेमोक्रेसी की, तो भारत एक ऐसा देश है जिसकी सबसे बड़ी डेमोक्रेसी है और ये एक मेजर डिफेंस पार्टनर भी है अमेरिका का। जी सेवन समिट्स के अंदर हम एक बहुत इंपॉर्टेंट भूमिका निभाते हैं। इंटर इंडिया की जो पॉसिबल इंटीग्रेशन है इंपॉर्टेंट ग्लोबल फोरम्स के अंदर वो काफ़ी ज़्यादा है, जैसे कि जी सेवन हो गया। जब हम बात करते हैं बिडेन के एन एस के उन तीन बड़े ब्रॉड पर्पसेस के बारे में, जो इनका स्ट्रेटेजिक विज़न है वो ये है कि ये मार्च 2021 तक एक interim national security strategic guidance release कर देंगे। और ये लोग चाहते हैं कि पूरी क्लैरिटी के साथ हम इस दिशा में आगे बढ़ें कि जो बिडेन एडमिनिस्ट्रेशन है वो वर्टिकली पॉलिसीज़ का इम्प्लीमेंटेशन करे और चीज़ों का जो इन्फ्लुएंस है और चीज़ों का जो इम्पैक्ट है वो तेज़ी से देखा जा सके। ये लोग चाहते हैं कि पॉलिटिकल एक्सपेक्टेशंस को अलग रखकर हम इस तरीके से काम करें कि जो सिद्धांत हैं वो प्रेसिडेंशियल सिद्धांत अमेरिका को ध्यान में रखकर लिए जाएं और अमेरिका की बेहतरी के लिए काम किया जाए। अगर हम बात करें कि ये किस तरीके से आगे बढ़ना चाहते हैं तो देखिए इनके आगे बढ़ने के लिए बिडेन एडमिनिस्ट्रेशन ने नेशनल डिफेंस स्ट्रेटजी फ़िलहाल रिलीज़ कर दी है। इन्होंने नेशनल पोस्चर रिव्यू किया है और मिसाइल डिफेंस रिव्यू भी किया है ताकि आने वाले समय में एक सेंट्रल मैसेज बनाया जा सके नेशनल डिफेंस स्ट्रेटजी के लिए। और जो नेशनल स्ट्रेटजी इन्होंने अपनी बनाई है, जो सिक्योरिटी स्ट्रेटजी बनाई है, वो इन सभी चीज़ों का एक इकट्ठा मिश्रण है ताकि यूएस की इकोनॉमी को आगे बढ़ाया जा सके, मजबूत किया जा सके। अब हम बात करते हैं अपनी दूसरी न्यूज़ के बारे में। तो देखिए मधुमलाई टाइगर रिजर्व जो है इसके बफर जोन के अंदर एक स्पीसीज लगाई गई थी जिसका नाम था सेना स्पेक्टेबिलिस। अब ये इतनी तेज़ी से फैल रही है कि ये एक एग्जोटिक पेड़ है। ये इतनी तेज़ी से फैल रहा है कि इसने 800 से 1200 हेक्टेयर ज़मीन इस मधुमलाई टाइगर रिजर्व की कवर कर ली है और जिसके अंदर इसका जो पिक्चर्सक्यू एरिया आता है जो कि नीलगिरी हिल डिस्ट्रिक्ट के अंदर है। पिक्चर्सक्यू का मतलब होता है ऐसा एरिया जो बहुत आकर्षक है और जिसके अंदर बहुत पुराने पुराने पेड़ हैं या बहुत पुराना एक इस तरीके के पेड़ आप कह सकते हैं क्योंकि ये एक रिजर्व है, या फिर पिक्चर्स को ऐसी चीज़ों को भी कहा जाता है जो काफ़ी ज़्यादा पुरानी बिल्डिंग्स रहती हैं या पुरानी जगह रहती हैं जो बहुत ज़्यादा आकर्षक हैं। देखिए इस समय इसका न्यूज़ में आने का क्या कारण है। एक इन्वेसिव स्पीसीज़ है इसके अंदर। वो जो इन्वेसिव स्पीसीज़ है वो एक ऑर्गेनिज्म है जो इंडिजिनस नहीं है। किसी भी स्पीसीज़ को इन्वेसिव तब कहा जाता है जब वो किसी दूसरी जगह पर जाकर अपना फैलाव इतना ज़्यादा कर ले कि वहाँ पर रहने वाली इंडिजिनस उस पर्टिकुलर जगह की जो स्पीसीज़ है वो इतनी ज़्यादा मात्रा में वहाँ ना हो जितनी कि दूसरी स्पीसीज़ जो बाहर से लाई गई है। तो ऐसे में जो ये स्पीसीज़ बाहर से लाई गई है ये यहाँ के जो इकोनॉमिक और एनवायरमेंटल कंसर्न्स हैं उनको काफ़ी ज़्यादा नुकसान पहुँचा रही है क्योंकि ये एक नए एरिया में है। और ये जो नई स्पीसीज़ है इसका नाम है सेना स्पेक्टेबिलिस। सेना स्पेक्टेबिलिस को एक ओर्नामेंटल स्पीसीज़ के रूप में इंट्रोड्यूस किया गया था। ये एक फायरवुड यूज़ के, इसका जो इस्तेमाल है वो फायरवुड के लिए किया जाता है और ये बेसिकली लाई गई थी साउथ और सेंट्रल अमेरिका से। इसका सबसे पहला इस्तेमाल वहीं किया गया था। ये जो स्पीसीज़ है ये हाईली इन्वेसिव है। इसने जितना भी सेगर प्लेटू है, यहाँ तक कि इनकी कोर और बफर जोन, बफर जोन कहते हैं जो बाहरी एरिया होता है किसी भी जगह का, तो उस बफर जोन को छोड़कर ये कोर में भी इस समय घुस चुका है इसके सीगर प्लेटू के अंदर।
आपके मधुमलाई टाइगर रिजर्व में। मधुमलाई टाइगर रिजर्व जो है ये आपके तमिलनाडु, तमिलनाडु के नीलगिरी डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है और ये एक ट्राई जंक्शन पर स-, अ, स-, अ, है जो कि कर्नाटका, केरला और तमिलनाडु का ट्राई जंक्शन है। देखिए इसकी जो अगर हम बात करते हैं कि जहाँ पर ये स्थित है पर्टिकुलर, वो है आपका कर्नाटका। ये पर्टिकुलर जगह है जो आपके कर्नाटका, तमिलनाडु और केरला के बिल्कुल मध्य और इनके बीच में आती है, तो ये यहाँ पर स्थित है। और ये पार्ट है नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व, रिजर्व का, जो भारत का पहला बायोस्फीयर रिजर्व है। ये सराउंडेड है वेस्ट से वायनाड वाइल्ड लाइफ सेंचुरी से जो केरला में है, नॉर्थ में बांदीपुर नेशनल पार्क से जो कर्नाटका का हिस्सा है, और साउथ से मुकुर्थी नेशनल पार्क और साइलेंट वैली से ये कवर्ड है। ये वो जगह है जहां पर ये स्थित है। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही। वीडियो आपको कैसे लगी इसके बारे में कमेंट डाउन जरूर कीजिएगा। अगर आपके कोई डाउट है या आप कोई क्वेश्चन पूछना चाहते हैं या आप चाहते हैं किसी पर्टिकुलर टॉपिक पर कोई वीडियो बनाई जाए ताकि वो टॉपिक आपका क्लियर हो सके, तो वो भी आप हमें कमेंट्स में लिख कर बता सकते हैं। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही। धन्यवाद।